हेलो बच्चों, मैं आज आप लोग के लिए दो चर वाले रैखिक समीकरण लेकर के आया हूँ। Mathematics class tenth chapter three जो स्टार्ट होने जा रहा है। इसका पहले हम लोग थ्योरी देख लेंगे कि ये किस किस नियम पर काम करता है। तो ये जो रैखिक समीकरण है, इसको हम लोग तीन विधि से हल करते हैं। और पहले हम इस जो एग्जाम्पल ले रखे हैं, इस एग्जाम्पल को हम तीनों विधि से हल कर करके सीखेंगे और उसके बाद फिर हम चैप्टर की ओर आगे बढ़ेंगे। पहला विधि आपका है विलोपन विधि। तो चलिए पहले हम विलोपन विधि को समझते हैं कि ये बनता कैसे है। फर्स्ट विधि आपको दे रखा है विलोपन विधि। विलोपन विधि से पहले इसको हल करके हम लोग देखेंगे। तो विलोपन विधि में क्या है कि इसमें सबसे पहले हम लोग यह देखेंगे कि इसमें होता क्या है। तो विलोपन कहने का अर्थ है किसी एक राशि को विलुप्त करना, या तो एक्स को या तो वाई को। तो समीकरण क्या दे रखा है? समीकरण दे रखा है three x plus four y और इक्वल टेन में है। और दूसरा समीकरण आपके पास है two x minus two y और बराबर का दो है। और इसमें एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि विलोपन उसी को कीजिएगा जिसका जनरली सिंबल अपोजिट हो। अपोजिट कहने का अर्थ है अलग अलग। यहाँ थ्री एक्स प्लस में है, यहाँ टू एक्स प्लस में है, तो इसको आप छोड़ दीजिए। यहाँ देखिए बाई प्लस में है या बाई माइनस में है, अगर इसको बराबर करके जोड़ दिया जाए तो कट जाएगा। तो अब देखिए किसी एक को काटना है, तो यहाँ फोर बाई है, यहाँ टू बाई है। या तो ये दो के जगह चार हो जाए तब चार चार कटेगा, या फिर ये चार दो हो जाए तब ये कटेगा। तो ये दो को चार करना आसान है, इसमें सिर्फ दो गुना अगर हम कर देंगे तो ये चार हो जाएगा। तो यहाँ पर जो हम करने जा रहे हैं उसको लिखना पड़ेगा। और ये ध्यान रखिएगा, जब अपोजिट सिंबल का चुनाव कीजिएगा तो समीकरण को जोड़ा जाएगा, अब जब सेम सिंबल का चुनाव कीजिएगा तो समीकरण को घटाया जाएगा। तो हम यहाँ पर अपोजिट सिंबल का चुनाव किए हैं, तो दोनों समीकरण को क्या करना है, जोड़ना है। तो यहाँ लिखिएगा फर्स्ट और प्लस सेकेंड, और सेकेंड को कितना से गुना कीजिएगा, दो से। कितने से गुना कीजिएगा, दो से। तो यहाँ आ गया three x plus four y equal में टेन है। और सेकेंड समीकरण को दो गुना कर करके लिखिए तो ये दो दूना चार एक्स, दो दूना चार वाई और ये दो दूना चार हो गया। अब इसको हम लोग क्या कहे हैं, जोड़ रहे हैं। जोड़ने में क्या होगा, ये दोनों कैंसिल हो जाएगा। अब क्या बचा मेरे पास, चार और तीन सात एक्स, और इधर क्या बच गया, दस और चार चौदह। ये भी कैंसिल हो गया कितने बार में, दो बार में। तो x का वैल्यू कितना निकल करके आया, दो आया। अब ये x का मान किसी भी समीकरण में रख देंगे तो y का मान आ जाएगा। चलिए x का मान समीकरण सेकेंड में लिखते हैं, तो यहाँ लिखना पड़ेगा x का मान समीकरण सेकेंड में, कितना में, सेकेंड में। तो ये हो गया टू, x के जगह पर कितना लिख देना है, दो लिख देना है, और माइनस टू वाई इक्वल में टू हो गया। तो ये दो दूना का क्या हो गया, चार हो गया, और टू वाई और इधर हो गया दो। तो ऐसा कीजिए, दो को इधर दे दीजिए, टू बाई को उधर कर दीजिए, तो दो प्लस में इधर आकर के माइनस में हो जाएगा, और टू बाई माइनस में है इधर जा कर के क्या हो जाएगा, प्लस में हो जाएगा। तो ये घट करके दो और बराबर का टू बाई, ये कैंसिल हो गया। बाई का वैल्यू क्या निकल करके आया, वन आया, वन बार में कटा था, है ना। ये हम लोग अभी देखे विलोपन विधि। दूसरा विधि का नाम आपका है प्रतिस्थापन विधि। क्या है, प्रतिस्थापन विधि। अभी पीछे का ऑब्जेक्टिव जो टॉप ट्वेंटी चला था, इसमें ये विधि का वर्णन किया गया था। इसमें क्या करना है, प्रतिस्थापन कहने का अर्थ है किसी को हटा करके इसके जगह पर दूसरे का स्थान रख देना। तो पहले समीकरण क्या दे रखा है उसको नोट कर लीजिए। समीकरण यहाँ से नोट कीजिए, यहाँ पर भी आपका समीकरण दे रखा है, इसी का मुद्दा है, है ना। Three x plus four y और इक्वल में टेन है, और इधर दे रखा है सेकेंड समीकरण में two x two y equal में टू हो गया।
प्रतिस्थापन में ये एक चीज़ ध्यान रखना है, जैसे उसमें ध्यान रखना था सिंबल का और इक्वल करने का, उसी तरह से इसमें ध्यान रखना है कि प्रतिस्थापन विधि में जो सिंपल लगे, जो आसान रहे, वो समीकरण को आप पहले हल कर लीजिए और उसके जगह पर प्रतिस्थापित कर दीजिए। तो ये दोनों समीकरण में हमको सिंपल ये लग रहा है। क्यों लग रहा है कि देखिए यहाँ दो सब में कॉमन है, तो पहले तो दो कॉमन लेकर के इसको और हम छोटा कर सकते हैं। तो चलिए दो कॉमन हो गया, बच्चा x माइनस वाई इक्वल में दो हो गया, ये कैंसिल। अब बचा x माइनस वाई और इक्वल में क्या हो गया, वन हो गया। अब थोड़ा और इसको हम लोग देख लेंगे बढ़िया से। अब क्या करेंगे इसको, यहाँ हम लिख सकते हैं x बराबर बाई इधर माइनस में है, उधर जा कर के प्लस हो जाएगा, क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। तो ये जो x का जो वैल्यू आया है, ये वैल्यू समीकरण फर्स्ट में रख देंगे। इसी को कहा गया प्रतिस्थापन, कि किसी एक को हटा के उसके स्थान पर दूसरा को व्यवस्था कर देना। तो ये x का वैल्यू समीकरण फर्स्ट में डालने जा रहे हैं हम लोग। तो यहाँ देखिए यहाँ थ्री है और ये x है। X के जगह पर हम क्या लिखेंगे, वन प्लस का बाई, वन और प्लस का बाई। तो देखिए x चेंज हो गया किसमें, बाई में। यही हुआ प्रतिस्थापन। और ये फोर बाई दे रखा है पहले से और बराबर का कितना हो गया, टेन हो गया। इसको गुना कीजिए, थ्री एकम तीन गुना है ना, तीन एकम तीन हो गया और प्लस का फिर हो जाएगा तीन एकम तीन प्लस का तीन गुने बाई थ्री वाई और प्लस में पहले से दे रखा है कितना, फोर वाई और बराबर में टेन है। तो देखिए चार और तीन सात बाई हो गया और तीन इधर प्लस है, इधर आकर क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो सेवन बाई बराबर घट करके क्या आया, सेवन। तो बाई का वैल्यू क्या निकल करके आ जाएगा, देखिए ये कैंसिल हो गया वन बार में, तो y का वैल्यू आप लिख सकते हैं वन। अब y का वैल्यू क्या करेंगे, इसमें स्थापित कर देंगे तो x का वैल्यू आ जाएगा। तो हमको क्या चाहिए, x का वैल्यू। तो वन बाई के जगह पर कितना है, वन है, यहाँ वन लगा देते हैं। तो एक और एक कितना हो गया, ये दो हो गया। तो देखिए प्रतिस्थापन विधि में भी हम देखें कि वही आया कि यहाँ भी x बराबर दो, यहाँ पर भी दो, यहाँ वन और यहाँ पर भी वन। अब तीसरा विधि जो है वो है ब्रज गुणन विधि। वो भी हम लोग देख लेते हैं कि ये ब्रज गुणन विधि आखिर है क्या। इसको पहले अब हम समझते हैं। ब्रज गुणन विधि तीसरा विधि जो आपका आ रहा है, तीसरा विधि का नाम दे रखे हैं, इसको यहाँ पर लिखते हैं हम लोग, क्या है, ब्रज गुणन विधि। ब्रज गुणन विधि, है ना। तो इसके लिए एक पहले फार्मूला होता है, फार्मूला को निकालने के लिए आप सीखिए, उसके बाद ये आराम से बनेगा। देखते हैं फार्मूला क्या है। इसका लिखना होता है, हमें चाहिए क्या, एक्स और वाई का वैल्यू चाहिए। क्या चाहिए, एक्स और वाई का वैल्यू। तो इसके लिए क्या करना होता है, एक फार्मूला इसका है बी सी ए बी, ये याद रखिएगा। पुनः लिखिए बी सी ए बी, ऊपर वाले को वन कर दीजिए, है ना। ऊपर वाले को क्या करना है, वन करना है, सब में वन लगा दीजिए और नीचे वाले में टू लगा दीजिए। अच्छे से समझिएगा, वर्जगुणन विधि भी सिंपल सा है। इसको हम लोग कैची फार्मूला भी कहते हैं ना। चाहिए हमको क्या, एक्स वाई, तो इससे एक्स का वैल्यू निकलेगा, इससे वाई का वैल्यू निकलेगा, और ये कांस्टेंट एक दे देते हैं, ये कांस्टेंट वेरिएबल को दर्शाएगा, ठीक है। तो क्रॉस करना रहता है इसको इससे और इसको इससे, इसको इससे और इसको इससे, इसको इससे और इसको इससे। ध्यान दीजिएगा, पहले लिख लेंगे क्या, B C A B one one लगा देंगे, फिर बी सी ए बी और टू टू लगा देंगे। एक्स का वैल्यू, तो एक्स का वैल्यू निकालने के लिए क्या करना होगा, ध्यान दीजिएगा। यहाँ हमको करना है, किसका वैल्यू चाहिए, एक्स का वैल्यू। तो एक्स का वैल्यू निकालने के लिए बी वन सी टू, ध्यान दीजिएगा, B one C two minus B two C one, B two C one मिलाइए आराम से, B one C two, B two C one, B two C one. और भाग किससे पड़ेगा, कांस्टेंट वेरिएबल से, यहाँ से A one B two, A one B two minus A two B one, A two और बी वन। उसी तरह से बाई का वैल्यू निकाल लेंगे। अब बाई आपको समझ में आ रहा होगा, बाई के लिए क्या करना है, C one A two, C one A two minus C two A one, C two A one, और कांस्टेंट कितना हो जाएगा, कांस्टेंट तो जो यहाँ है वही आएगा। देखिए A one B two, A one B two minus A two B one, A two B one. बस ये फार्मूला इसमें याद रखना है। अब चलिए क्वेश्चन पर चलते, क्वेश्चन क्या दे रखा है, क्वेश्चन आपका दे रखा है three x फोर वाई और बराबर का दस है। इधर कितना है? टू एक्स टू वाई और बराबर का दो दे रखा है, ठीक है। फर्स्ट समीकरण से हम A one B one C one निकालेंगे और सेकेंड समीकरण से ए टू बी टू और सी टू निकालेंगे। थोड़ा और इसको हल कर लेते हैं। Three x four y minus का दस हो गया, ये हो जाएगा टू एक्स और टू वाई और माइनस का दो हो गया। अब यहाँ से देख लेंगे A one B one C one और इससे निकाल लेंगे ए टू बी टू और सी टू। कोई हार्ड नहीं है, जहाँ पर प्रॉब्लम हो वीडियो को रिमाइंड कर ले, आराम से समझ में आ जाएगा। अब x के बगल में कितना है? थ्री है, y के बगल में फोर है और कांस्टेंट कितना है? माइनस का दस है। यहाँ दो है, यहाँ भी दो है और यहाँ माइनस का दो है, ये ध्यान रखिएगा। अब हम डायरेक्ट फार्मूला पर चलते हैं। X, x का फार्मूला क्या है? फार्मूला फिर से लिखते, जितना बार लिखेंगे याद करने में आसानी होगा। B one C two B two C one बटे में क्या आ गया? A one B two A two B one. अब वैल्यू रखिए बी वन सी टू, पहले बी वैल्यू एकदम अच्छे से रखिएगा। बी वन, बी वन कितना है? चार है। सी टू कितना है? माइनस का दो है। बी टू कितना है मेरे पास? दो है। सी वन कितना है मेरे पास? माइनस का दस, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा? प्लस हो जाएगा। और बटे में ए वन कितना है? थ्री है। बी टू कितना है? बी टू दो है। ए टू कितना है? दो है। बी वन कितना है? चार है। अब इसको थोड़ा हल कर लेते हैं हम लोग। ये चार दूना का माइनस आठ हो गया और ये कितना हो जाएगा? दस दूना का बीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा? बीस बटे में तीन दूना का छः और ये चार दूना का क्या हो जाएगा? आठ हो जाएगा। तो इसको घटा करके आराम से लिखना है। यहाँ पर थोड़ा सा सिंबल छूट गया था, टू यहाँ माइनस में है, ये माइनस जाएगा तो बी टू क्या है? माइनस, तो बी टू कहाँ पर? बी टू यहाँ है तो ये माइनस हो जाएगा आपका, ये माइनस सिंबल बनेगा। और बी टू कहाँ है? ये नीचे भी एक बी टू है तो यहाँ पर भी एक माइनस सिंबल बचेगा, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो ये कितना हो गया मेरे पास? बीस और आठ अट्ठाईस, और नीचे हो गया आठ और छः चौदह। ये दोनों कैंसिल होकर कितना आ गया? दो। ये दो किसका वैल्यू लाए हम लोग? एक्स का वैल्यू। किसका वैल्यू है? एक्स का वैल्यू है। देखिए यहाँ पर भी एक्स का वैल्यू दो ही आ रहा है, देखिए इधर भी आया था इधर। अब उसी तरह से बाई का वैल्यू निकालेंगे। तो बाई के लिए क्या फार्मूला यहाँ से नोट कर लीजिए, सी वन ए वन और फिर हो जाएगा सी वन, यहाँ बाई के लिए ना सी वन ए टू था, C one A two, C one A two, C two A one, C two A one सही है। और उसके बाद क्या कर देंगे यहाँ पर सी टू ए वन और बटे में आपका जो कांस्टेंट वेरिएबल है A one B two A two B one. C one कितना मेरे पास है देख लीजिए, सी वन माइनस का दस है, ए टू कितना है दो है, सी टू कितना है मेरे पास, सी टू माइनस का दो है, तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस। ए वन कितना है, ए वन थ्री है, और बटे में जो हल करके लाए थे वही चीज़ आएगा, कहीं सेम सेम है, लिख दीजिए यहाँ से देख करके थ्री गुने टू और टू गुने फोर, यहाँ से रख करके भी देखिएगा वही चीज़ आएगा आपका। तो ये कितना हो गया माइनस का बीस और प्लस का छः आ गया। नीचे हल करके कितना आया था माइनस का चौदह आया था। तो जोड़िए इसको, ये कितना हो जाएगा, ये ऊपर भी माइनस का चौदह और नीचे भी माइनस का चौदह आ गया, ये कट गया, क्या आ गया वन। तो ये किसका वैल्यू आया, बाई का वैल्यू आया। ये आपका जो था थ्योरी था, ये हम लोग अभी तक क्या देख रहे थे, थ्योरी इसका हम लोग देख रहे थे, और थ्योरी मेरा ये कंप्लीट हुआ तीनों विधि का, अच्छे से नोट कर लीजिएगा। पहला विलोपन विधि, दूसरा प्रतिस्थापन विधि और तीसरा वज्रगुणन विधि। अगर आप ये तीन विधि कंप्लीट कर लेते हैं तो आपका ये चैप्टर अच्छे से कंप्लीट हो जाएगा, कहीं पर भी नहीं फंसेगा।